जै जै श्री राम जै जै हनुमा भक्त जनों तुल्सी दास जी द्वारा रचित श्री राम चरित मानस में था सबसे सुंदर पसंग आता है सुंदर कांड का जी हां यह सुंदर कांड परम राम भक्त श्री हनुमान जी की अनेक अनेक लीलाओं का वर्णन करता है कहते हैं सुन्दर कांड को पढ़ने, सुनने एवं गाने से भक्तों को पूरी रामायन पढ़ने का शुब फल प्राप्त होता है तथा साथ की साथ हनुमान जी और प्रहुश्टी राम जी की क्रिपाइफ राप्त होती तो आईए पवित्र पावन सुंदर कांड का संगीत मैश्रमन इस सरलवाणी में सुनते हैं एक बार फिर मेरे साथ बोलिये बोलिये भगवान श्री राम चंदर जी महराज की बुली श्री हनुमान जी महराज की रामायन में सबसे सुंदर रामायन में सबसे सुंदर भगतों सुंदर कांड है श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुंदर श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुंदर मा सीता को खोचते खोचते श्री हनुमान जी अंगद जामबंत जी और अन्यवीर सागर तक पर आ पहुँचे हैं जामबंत के याद दिलाने पर श्री हनुमान जी को उनका बल याद आ जाता है और वे प्रभुराम जी की मुद्रिका को मुख में डाल कर पवन वेक से उड़कर सागर पार करने को निकल पड़ते हैं मार्ग में उन्हें सुर्सा नामक राक्षसी मिलती है जिसे देवताओं ने आहार का वरदान दिया हुआ है देवताओं के वरदान का मान रखते हुई श्री हनुमान जी उसके पेट में से होकर निकल आते हैं सुरसा उनकी चतुराई से अतिप्रसन्न होती है और उन्हें विजय होने का आशिरभाद देती है उड़ते उड़ते अनुमान जी लंका नगरिया पहुचते हैं कि क्या देखते हैं द्वार पर लंकिनी पहरा दे रही है श्री हनुमान जी जियों ही लग रूप बना कर भीतर प्रवेश करने लगते हैं कि लंकिनी उनका मार्ग रोपकर उनसे युद्ध करने लगती है मारी लात मुष्ठी काती मारी लंकी निधरा पे गिर आई जाओ राम के काज कराओ हनुमत से वो बत लाई हनुमान के हाथों मर के मुक्ती उसने पाई है लंका भी तर हनुमत आए अखियां फिर चौन दाई है सिया मा का पता न पाए सिया मा का पता न पाए तैरत में हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये कुणगान है करता ये कुणगान है रामायन में समसे सुंगर तो सुंगर कान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये कुणगान है करता ये कुणगान है रामायन में सबसे सुन्दे लंका में घूमते घूमते अचानक उन्हें श्री राम नाम अंकित एक खुटिया दिखती सत्य जानने हे तु वे ब्रहमन का रूप बना खुटिया में जाते हैं तो वहाँ पर पापी रामन का श्री राम का परमभक भाई विभीषण को पाते ही दोनों में मैत्री हो जाती है और वहीं से हनुमान जी को मा सिया का पता प्राफ्त होता है अशोग बाठी का में पहुँच कर श्री हनुमान जी मा सिया को प्रभू की मुद्री का देकर उनका संदेश लेते हैं और मा सीता से वातसल्य और धेर सारे बर्दान प्राप्त करते हैं मा सीता की अनुमती लेकर वो बग्या से फल तोड़ कर खाने लगते हैं जिस से उनका राक्शसों से भैं कर युद्ध हो जाता है जिसमें रावन का पुत्र अक्षय कुमार भी उनके हाथों मारा जाता है अब रावन का परम प्रतापी पुत्र मेघ नाद उन्हें पकल कर अपने पिता रावन के पास ले जाता है शीता मा को वापस कर दो हनुमत ये समझाते हैं सुनी बात हनुमत की रावन रोध में आ जाते हैं तेल पोरी पट बांध पुनी फिर पूँछ में आग थिलगवाई हनुमत ने भी राम बोल के सारी लंका जलवाई गुंज रहा लंका में देखो हाँ गुंज रहा लंका में देखो भगतों जै श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सब से सुन्दक तुन तो सुन्दर खान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दै श्री हनुमान जी ने जै जै श्री राम का उधोश करते हुए सारी लंका को अपनी जलती हुई पूच से जला गिया इधर हनुमान जी जै श्री राम बोलते जाते उधर लंका में हाहा कार मचता जाता एक विभीशन की कुटिया को छोड़ सारी लंका जलकर राख बना दी समुध्र में अपनी पूच की आग बुझा कर हनुमान जी मा सिया के सन मुख फिर आते हुए और निशानी स्वरूप उनकी चूडा मनी लेकर जै श्री राम का उधोश करते हुए रामा दल में लोट आते हैं प्रभू श्री राम सीता का संदेश प्राप्त करते हैं तो हनुमान को रिदे से लगा लेते हैं और उन्हें भरत समान भाई बताते हैं अब प्रभू की सेना सागर तट पर आप पहुची है कीन दिनों तक करी तफस्या फिर भी सागर ना माना श्री राम ने अगनी बान फिर अपने धनुश पर ठाताना शमा मांग ली सागर ने और ये उपाय थे बत लाए नल और नील के हाथों सागर पर से तू को भणधवाए शिला तैर गई सागर में शिला तैर गई सागर में इस पर तुलिखा श्री राम है श्री हनमत की लिलाओं का करता ये गुणगान है रामायण में सबसे सुन्दर शीहन्मट की लीलाओं का परता ये गुण गान है रामायण में सबसे सुन्दर सागर पर सेतु बान राम सेना लंका तड़ परा पहुँची रामन का भाई विवीशन तो पहले ही रामा दल में सम्मिलित हो चुका था आज रामन सेना का संचालन मेगनात कर रहा है और इधर राम सेना का नेत्रत्व लक्षमन जी कर रहे हैं दोनों योधाओं में घंघोर भयंकर युद्ध हुआ कि तभी मेगनात ने शक्ति प्रहार से लक्षमन जी को मुर्चित कर दिया विभीषण के कहने पर लंका नगरी से श्री हनुमान जी वैद्ध सुषेण को लियाए वैद्ध जी के बतायनु साल श्री हनुमान जी पवन वेग से उड़कर हिमालय परवत श्रंकला से संजीवन भूटी वाला द्रोणा गिरी परवती उठा लाए संजीवन ग्रहन करते ही लक्ष्मन जी जीवित हो उठे और पूरे रामा दल में जै श्री राम और जै हनुमान जी की जैकार होने लगी बूटी वाला परवत लाए प्राण लखन के राखे थे राम काज करने में हनुमत भगतों सबसे आगे थे भरत समान बताए राम जी उनको हिर्द लगाए थे चेम के आँसू भक्त और भगवान के आँखों आए थे राम चरण में बैठ गए थे राम चरण में बैठ गए थे भगतों फिर हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर तों सुन्दर गान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर रावन और राम जी के बीच घंगोर युद्ध हुआ भकतों और रावन का अंकर प्रभूश्री राम जी ने मा जानकी को उनकी कैद से छुड़ाया और भाता लक्षमन अपनी पत्नी सीता और अनेकानेक योधाओं के साथ पुश्पक विमान चड़कर अयोध्या आ गए भाई भरत ने विधी विधान से राम जी का राज तिलक करवाया अयोध्या नगरी ने दीप जलाकर सारे नगर में दीपावली मनाई देश देश आंतर के राजाओं ने राम जी और सीता जी को अनमोल उपहार दिये विभीषण ने भी अनमोल रतनों की माला मा सीता को भेट स्वरूर दी जो मा सीता जी ने हनुमत के कले में पहना दी और हनुमत को देखो माला का एक-एक मन का तोड़ता जाता है और उसे भेटता जाता है विभीषण के पूछने पर हनुमान जी कहते हैं कि जिस माला में श्री राम नहीं वो माला भला मेरे किस काम की क्रोध वे विभीषण के ताना देने पर हनुमान जी क्या करते हैं आईए सुनाता हूँ लंका पती ने हसी उड़ाई आखों आसु भराई सीना चीर के राम सियाता दर्शन सब को करवाई राम नाम का चंदन अपने कन मन पे सब रंग डाला राम भगत कोई हुआ न होगा अनुमत तुम सामत वाला जिसकी श्वास श्वास में भगतों जिसकी श्वास श्वास में भगतों वस्ते प्रभु श्री राम है श्री हनुमत की लिलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दक तो सुन्दर कान है शीहन मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दक जै जै श्री राम जै जै हनुमान भक्त जनों तुलसी दास जी द्वारा रचित श्री राम चरित मानस में सबसे सुन्दर पसंग आता है सुन्दर कान का जी हां यह सुन्दर कान परम राम भक्त श्री हनुमान जी की अनेक अनेक लीलाओं का वर्णन करता है कहते हैं सुन्दर कान को पढ़ने सुनने एवं गाने से भक्तों को पूरी रामायन पढ़ने का शुब फल प्राप्त होता है तथा साथ ही साथ हनुमान जी और प्रभूश्री राम जी की क्रिपाएं फ्राप्त होती है तो आईए पवित्र पावन सुन्दर कान का संगीत मैश्रमन इस सरलवानी में सुनते हैं एक बार फिर मेरे साथ बोलिये बोलिये भगवान श्री राम चंदर जी महराज की बुलिये श्री हनुमान जी महराज की रामायन में सबसे सुन्दर पगतो सुन्दर कान है श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर अब तो सुन्दर कान है शीहन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर मा सीता को खोचते खोचते श्रीहनुमाण जी अंगद जामवंथ जी और अन्य वीर सागर तक पर आ पहुँचे जामवंथ के याद बिलाने पर श्रीहनुमाण जी को उनका बल याद आ जाता है और वे प्रभुराम जी की मुद्रिका को मुख में डाल कर पवन वेक से उड़कर सागर पार करने को निकल पड़ते हैं मार्ग में उन्हें सुर्सा नामक राक्षसी मिलती है जिसे देवताओं ने आहार का वरदान दिया हुआ हुआ है देवताओं के वर्दान का मान रखते हुए, श्री हनुमान जी उसके पेट में से होकर निकल आते हैं, सुरसा उनकी चतुराई से अतिप्रसन्म होती है, और उन्हें विजय होने का आशिरवाद देती हैं, उड़ते उड़ते हनुमान जी लंका नगरिया पहुचते हैं, कि क् द्वार पर लंकिनी पहरा दे रही है, श्री हनुमान जी ज्यों हिल गुरूप बनाकर भीतर प्रवेश करने लगते हैं, कि लंकिनी उनका मार्ग रोपकर उनसे युद्ध करने लगती हैं मारी लात मुष्ठिकाती मारी लंकिनी धरा पे गिर आई, जाओ राम के काज कराओ, हनुमत से वो बत लाई हनुमान के हाथों मर के, मुक्ती उसने पाई है, लंका भीतर हनुमत आए, अखियां फिर चोंदाई है, सीया मा का पता न पाए सीया मा का पता न पाए, पहरत में हनुमान है, श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दे लंका में घूमते घूमते अचानक उन्हें श्री राम नाम अंकित एक खुटिया दिखती है सत्य जानने हेती वे ब्रहमन का रूप बना खुटिया में जाते हैं तो वहाँ पर पापी रामन का श्री राम का परमभक भाई वे भीषण को पाते हैं दोनों में मैत्री हो जाती है और वही से हनुमान जी को मा सिया का पता प्राप्त होता है अशोग बाटिका में पहुँचकर श्री हनुमान जी मा सिया को प्रभू की मुद्री का देकर उनका संदेश देते हैं और मा सीता से वादसल्य और धेर सारे वर्दान प्राप्त करते हैं मा सीता की अनुमती लेकर वो बग्या से फल तोड़ कर खाने लगते हैं जिससे उनका राक्षसों से भेंग कर युद्ध हो जाता है जिसमें रावन का पुत्र अक्षे कुमार भी उनके हाथ को मारा जाता है अब रावन का परम प्रतापी पुत्र मेगनाद उन्हें पकल कर अपने पिता रावन के पास ले जाता है शीता मा को वापस कर दो हनुमत ये समझाते हैं सुनी बात हनुमत की रावन प्रोध में आ जाते हैं तेल पोरी पट बांद पुनी फिर पूँच में आग कि लगवाए अनुमत ने भी राम बोल के सारी लंका जलवाई गूझ रहा लंका में देखो भगतों जै श्री राम है श्री अनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर कुण तो सुन्दर कान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर श्री हनुमान जी ने जै जै श्री राम का उधोश करते हुए सारी लंका को अपनी जलती हुई पूँच से जला दिया इधर हनुमान जी जै श्री राम बोलते जाते उधर लंका में हाहा कार मचता जाता एक विभीशन की कुटिया को छोड़ सारी लंका जल कर राख बना दी समुद्र में अपनी पूँच की आग बुझा कर हनुमान जी मा सिया के सन मुख फिर आते हैं और निशानी स्वरूद उनकी चूड़ा मनी लेकर जै श्री राम का उधोश करते हुए रामा दल में लोट आते हैं प्रभू श्री राम सीता का संदेश प्राप्त करते हैं तो हनुमान को रिदे से लगा लेते हैं और उन्हें भरत समान भाई बताते हैं अब प्रभू की सेना सागर तट पर आप पहुची है कीन दिनों तक करी तफस्या फिर भी सागर ना माना श्री राम ने अगनी बान पिर अपने धनुश पर खाताना शमा मांगली सागर ने और ये उपाए थे बतलाए नल और नील के हाथों सागर पर से तू को बंधवाए शिला तेर गई सागर में शिला तेर गई सागर में जिस पर तो लिखा श्री राम है श्री हनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर तो सुन्दर कान है शीहन्मत की लीला आउंका करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर सागर पर सेतु बान्ध राम सेना लंका तटपरा पहुँची रामन का भाई विवीशन तो पहले ही रामा दल में सम्मिलित हो चुका था आज रामन सेना का संचालन मेगनात कर रहा है और इधर राम सेना का नेत्रत्व लक्ष्मन जी कर रहे हैं दोनों योध्धाओं में घंघोर भयं कर युद्ध हुआ कि तभी मेगनात ने शक्ति प्रहार से लक्ष्मन जी को मुर्चित कर दिया विभीषण के कहने पर लंका नगरी से श्री हनुमान जी वैद्ध सुषेण को लियाए वैद्ध जी के बतायनु साल श्री हनुमान जी पवनवेग से उड़कर हिमालय परवत स्रंकला से संजीवन भूटी वाला द्रोणागिरी परवती उठालाए संजीवन ग्रहन करते ही लक्ष्मन जी जीवित हो उठे और पूरे रामा दल में जै श्री राम और जै हनुमान जी की जैकार होने लगी बूटी वाला परवत लाए प्राण लखन के राखे थे राम काज करने में हनुमत भगतों सबसे आगे थे भरत समान बताए राम जी उनको हिर्द लगाए थे चेम के आँसू भक्त और भगवान के आँखों आए थे राम चरण में बैठ गए थे राम चरण में बैठ गए थे भगतों फिर हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर है रावन और राम जी के बीच घंगोर युद्धु हुआ भकतों और रावन का अंकर प्रभूश्री राम जी ने मा जानकी को उनकी कैद से छुड़ाया और भाता लक्षमन अपनी पत्नी सीता और अनेकानेक योधाओं के साथ पुश्पक विमान चड़कर अयोध्या आ गए भाई भरत ने विधी विधान से राम जी का राज तिलक करवाया अयोध्या नगरी ने दीप जलाकर सारे नगर में दीपावली मनाई देश देश आंतर के राजाओं ने राम जी और सीता जी को अनमोल उपहार दिए विभीषण ने भी अनमोल रतनों की माला मा सीता को भेट स्वरूर दी जो मा सीता जी ने हनुमत के गले में पहना दी और हनुमत को देखो माला का एक-एक मन का तोड़ता जाता है और उसे भेटता जाता है विभीषण के पूछने पर हनुमान जी कहते हैं कि जिस माला में श्री राम नहीं वो माला भला मेरे किस काम की है क्रोध वे विभीषण के ताना देने पर हनुमान जी क्या करते हैं आईए सुनाता हूँ लंका पती ने हसी उलाई आखों आसु भर आई सीना चीर के राम सिया का दर्शन सब को करवाई राम नाम का चंदन अपने कन मन पे सब रंग डाला राम भगत कोई हुआ न होगा हनुमत तुम सामत वाला जिसकी श्वास श्वास में भगतों जिसकी श्वास श्वास में भगतों वस्ते प्रभु श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणदान है रामायन में सबसे सुन्दे